अपराध में मामले में फैसला होता है और उस समय सभी की निगाहें उस न्यायाधीश पर होती हैं, उन जज पर होती है कि वो क्या फैसला करेंगे। और अगर फैसला सकारात्मक है तो खुशी होती है, क्योंकि न्याय व्यवस्था हमारे संविधान की न्यायोचित व्यवस्था है जिसके फैसले सर्वोपरि होते हैं। आखिर जज कौन लोग होते हैं, कैसे बनते हैं, वो सब हमारे बीच में से ही लोग ऐसे होते हैं जो जज बनते हैं। सिविल जज कैसे बने, क्या तैयारी होनी चाहिए, ऐसे कई सवाल अगर आपके मन में हैं तो खुद हम ऐसे व्यक्तित्व से जानेंगे जिन्होंने इस परीक्षा को क्वालिफाई किया है। प्रिया राठी, एमपी सिविल जज क्लास टू, हमारे साथ Studio में मौजूद हैं। प्रिया जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you.
सबसे पहले प्रिया जी, कहा जाता है कि हर एक छोटा बदलाव एक दिन बहुत बड़ी कामयाबी का हिस्सा जरूर बनता है। जो लोग अपनी काबिलियत पर विश्वास रखते हैं, अक्सर वो ही लोग अपनी मंजिल तक पहुंचते हैं। प्रिया, सबसे पहले आपको बहुत सारी शुभकामनाएं एमपी सिविल जज क्लास टू क्वालिफाई करने के लिए। और मुझे बहुत गर्व हो रहा है आपसे इस समय बात करते हुए कि हमने देखा भी है कि कई बार लोग सालों लग जाते हैं, प्रयास करते हैं और अपने फर्स्ट अटेम्प्ट में ही इसे पास किया है।
Thank you.
तो चलिए बताइए कि कैसा लगा, कब लगा कि जज ही बनना है और कुछ नहीं बनना?
मैं जब अपनी क्लास टेंथ में थी, तब जब मैंने हिस्ट्री के बुक में न्यायमूर्ति की फ़ोटो देखी थी, तब मुझे लगा था कि इनकी आंखों पर पट्टी क्यों बंधी हुई है। मैंने मेरी हिस्ट्री टीचर प्रभा मैम से पूछा कि मैम ऐसा क्यों है, तो उन्होंने समझाया कि वो सिर्फ न्याय करने बैठी है, वो ये नहीं देखते कि मेरे सामने न्याय लेने कौन आया, कोई उच्च जाति या नीच जाति, कोई अमीर या गरीब, उन्हें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। ये बात से मैं बहुत ज़्यादा प्रभावित हुई और मुझे लगा कि क्या कोई एक ऐसी भी संस्था है जो ये नहीं देखती कि मेरे सामने कौन है और जो सिर्फ लोगों को हिस्सों में नहीं बांटती, उसको सिर्फ सही और गलत से मतलब है। उस समय तो जस्टिस इतना मुझे समझता नहीं था कि जस्टिस क्या होता है, लेकिन उस समय ऐसा लगता था इसे, इसे सिर्फ राइट और रॉन्ग से फर्क पड़ता है, it does not care कि कौन है उसके सामने। तो बस वहीं से शुरुआत हुई।
बिल्कुल, तो शुरुआत वहीं से हुई जब दसवीं क्लास में उन्होंने देखा कि न्याय की मूर्ति क्या कुछ करती है और किस तरह से जज जो है वो करते हैं। आप छत्तीसगढ़ में रहती हैं और पीएससी के जरिए चयन भी होता है जज सिविल परीक्षा पास करने के लिए। ऐसे में आपने एमपी सिविल जज क्लास टू में जाने का कैसे सोचा, क्या उद्देश्य रहा इसके पीछे आपका?
आ, मेरी एक सीनियर है अंकिता अग्रवाल, उन्होंने हाल ही में सीजी में टॉप किया था, उन्होंने सीजी जुडिशियल सर्विसेज में। उन्होंने अपनी प्रिपरेशन मध्य प्रदेश से की थी, कोठारी इंस्टीट्यूट से। तो उन्होंने बताया कि इंस्टीट्यूट काफ़ी अच्छा है प्रिपरेशन के लिए और वहीं से सीजी और एमपी दोनों का प्रिपरेशन हो जाएगा, क्योंकि सिलेबस लगभग सेम होता है थोड़े बदलाव के साथ में। तो मैंने भी उसी इंस्टीट्यूट से कोचिंग करी। तो जैसे मैं कोचिंग करती गई तो मुझे एमपी वाले, मुझे ऐसा लगा कि मैं एमपी के लिए बहुत ज़्यादा प्रिपेयर्ड हूँ, तो मुझे लगा कि ठीक है इसी स्टेट का दे देते हैं। सीजी का भी मैंने प्रीलिम्स दिया था, हालांकि मैं उतना प्रिपेयर्ड नहीं थी तो मेरा प्रीलिम्स क्लियर नहीं हुआ था सीजी का।
तो हाँ, मतलब सीजी का प्रीलिम्स नहीं हुआ और उसके बाद एमपी में मैंने और ज़ोरों शोरों से मेहनत करी, तो रिजल्ट आपके सामने है।
तो बिल्कुल सिविल जज की परीक्षा की हम बात कर रहे हैं तो कैसे तैयारी जो है वो शुरू हुई? आपने कहा कि आपने वो देखा टेंथ क्लास में आप मोटिवेट हुई, उसके बाद आप ट्वेल्थ में जब पहुंची तो आप किस तरह से मोटिवेट हुई, कैसे आप आगे बढ़ने की कोशिश आपने की?
आ, मेरे पिताजी ने मुझे बताया था कि रायपुर में बहुत ही बढ़िया कॉलेज खुला है, वो हिदायतुल्ला नेशनल यूनिवर्सिटी की बात कर रहे थे। तो फिर मैंने पता किया तो मुझे पता चला कि क्लैट एग्ज़ाम देनी होती है, उससे लॉ कॉलेज में एंट्रेंस होता है। तो मैंने फिर क्लैट की प्रिपरेशन की, मेरा एच एन एल यू में सहयोगवश सिलेक्शन भी हो गया। पाँच साल वहाँ मेरी पूरी एजुकेशन बी एल एल बी की हिदायतुल्ला नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी से हुई और वहीं पर मैं बहुत अच्छे अच्छे टीचर्स रहे, बहुत अच्छे सीनियर्स रहे जिन्होंने गाइडेंस दिया कि अगर आपको जुडिशरी में जाना है तो कैसे क्या करना है। और वहीं मैं अंकिता दी से भी मिली जिन्होंने मुझे कोठारी इंस्टीट्यूट इंदौर के बारे में बताया कि अपना प्रिपरेशन सिविल जज का तुम वहाँ से कर सकती हो। तो B L L B pass out होते ही मैं इंदौर चली गई थी अपने प्रिपरेशन के लिए।
जी, तो आपने जो कोचिंग है वो वहाँ से की। हम आपके बारे में और जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन चूंकि हमारा जो प्रोग्राम है वो करियर से रिलेटेड है और हमारे दर्शक देख रहे हैं आपको इस पोजीशन पर देख रहे हैं और नेचुरल तौर पर वो गौरवान्वित भी हो रहे होंगे, क्योंकि अगर हम बात करें कि कोई भी अपराध से जुड़ा मामला जब आता है तो उस वक्त जज जो होते हैं वो भगवान से कम नहीं होते, क्योंकि उनके फैसले के बाद ही अपराधी की जो सजाएं हैं वो तय होती हैं। ये जज आखिरकार कैसे बनते हैं, क्या एक बड़ा सा सामान्य सा सवाल है, सबके मन में होता है कि आखिर ये जो प्रक्रिया है वो किस तरह की होती है, ये वो हमारे दर्शकों को बताइए।
तो देखिए, जैसे कि आ, अपना यूपीएससी का जैसे एग्जाम होता है जिसमें प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू थ्री स्टेजेस होते हैं आपको क्लियर करने के लिए, वैसे ही हमारे जज की जुडिशरी के एग्जाम्स में यही होता है। इसमें फ़र्क ये पड़ता है कि हर स्टेट का अपना अलग पैटर्न होता है, मतलब कि प्री, मेंस और इंटरव्यू तो हर स्टेट में होता है, लेकिन प्री का मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन कैसा रहेगा या कौन से सब्जेक्ट से सवाल पूछे जाएंगे या फिर मेंस का मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन कैसा रहेगा या कौन कौन से सब्जेक्ट्स आएंगे, ये हर स्टेट का अलग अलग रहता है। अगर मैं एमपी और सीजी की बात करूं तो जैसे एमपी में प्रीलिम्स 150 मार्क्स का होता है जिसमें 110 मार्क्स के लॉ आते हैं, ट्वेंटी मार्क्स का जीके होता है, 10 मार्क्स का इंग्लिश और 10 मार्क्स का कंप्यूटर। तो वहीं सीजी में 100 मार्क्स का पेपर होता है जिसमें पूरा लॉ आता है। दोनों ही स्टेट में नेगेटिव मार्किंग नहीं है प्रीलिम्स में। प्रीलिम्स दोनों ही स्टेट में क्वालिफाइंग एग्जाम होती है। उसके बाद मेंस का पेपर होता है। एमपी में मेंस के चार पेपर होते हैं। पेपर वन होता है civil paper, paper two essay translation और समराइजेशन होता है, पेपर थ्री क्रिमिनल पेपर होता है, पेपर फोर जजमेंट होता है। ये चारों ही पेपर हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स ईच के होते हैं। सीजी में वहीं एक ही पेपर होता है जजमेंट का, जिसमें जजमेंट और ट्रांसलेशन के सवाल पूछे जाते हैं। और उसके बाद इंटरव्यू में एमपी में 50 मार्क्स का इंटरव्यू होता है जो कि पर्सनैलिटी टेस्ट है बेसिकली, और वैसे ही सीजी में आई थिंक 25 मार्क्स का इंटरव्यू होता है यहाँ पर। तो वैसे ही हर स्टेट का अलग अलग पैटर्न है।
जी
मैंने सीजी और एमपी के बारे में आपको बताया।
बिल्कुल, तो अलग-अलग पैटर्न के हिसाब से जो पढ़ाई है वो होती है, उसकी परीक्षा की तैयारियां होती हैं। आपको सबसे अच्छा जो सब्जेक्ट है वो कौन सा लगता है और क्यों लगता है?
कॉन्स्टिट्यूशन मेरा सबसे ज़्यादा फेवरेट सब्जेक्ट है, क्योंकि जैसे कि कहते हैं हमारी लीगल टर्मिनोलॉजी में कहते हैं ग्रंट नॉर्म है, जिसके जिसके आधार पर सारे कानून टिके हुए हैं। तो वो मेरे दिल के सबसे करीब है वो सब्जेक्ट, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन में सब कुछ है, हमारे अधिकारों के प्रोटेक्शन से लेकर हमारी फंडामेंटल ड्यूटीज, वहाँ सब कुछ दिया हुआ है और सारे हर हर लॉ को हमारे संविधान के आधार पर होना चाहिए। अगर वे संविधान के अपोज्ड में हैं या फिर संविधान की किसी बात को वो अवहेलना करते हैं तो उन्हें कोर्ट्स वैध अवैध डिक्लेयर कर देती हैं।
जी प्रिया जी, कई बार होता है कि बहुत सारे संविधान में हमारे लॉ हैं, महिलाओं से रिलेटेड भी बहुत सारे नियम कायदे हैं, लेकिन महिलाओं को ज़्यादातर नहीं पता होता है कि उनके लिए प्रोटेक्शन के लिए क्या कुछ प्रावधान है संविधान में निहित है। तो वो कुछ बताइए कि कुछ छोटे छोटे जो एक्ट हों या कुछ ऐसे नियम हों जिससे जो महिलाएँ देख रही हैं आपको वो जागरूक हो पाए।
संविधान में सबसे बड़ा जो अनुच्छेद है हमारा 15 क्लॉज 3, जिसमें ये अधिकार दिया गया है स्टेट को कि वे महिला और बच्चों के लिए विशेष कानून बना सकती हैं। ये एक बहुत बड़ा अधिकार दिया गया है महिला और बच्चों के लिए, जिसके आधार पर जो हमारी legislative assembly legislative assembly state की या हमारा parliament at the central level कानून बनाती है। जैसे कि अगर हम देखें domestic violence act, dowry prohibition act और ऐसे बहुत सारे अन्य कानून हैं, जैसे कि ये जैसे ये दो कानून हैं और भी ऐसे prevention of sexual harassment at place of work, ऐसे बहुत सारे कानून हैं जो महिलाओं के प्रोटेक्शन के लिए बनाए गए हैं। वैसे ही हमारे इंडियन पिनल कोड में बहुत सारे सेक्शंस हैं जिनको ज, ज, जिनका जस्टिफिकेशन कहीं ना कहीं 15 क्लॉज 3 में है कि क्यों हम विमेन को स्पेशल ट्रीटमेंट दे रहे हैं। तो हाँ, हमारा 15 क्लॉज 3 बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी, तो 15(3 क्लॉज जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और महिलाओं के लिए बहुत सारे ऐसे अधिकार हैं जो उन्हें खुद समझना होगा कि उनके लिए सारी जो प्रोटेक्शन है वो खास तौर से काम करती है। बच्चों के लिए भी खास तौर से कुछ नियम होते हैं, कुछ कायदे होते हैं, वो क्या कुछ लॉज में एक्ट हैं?
बच्चों के लिए जैसे कि हम बच्चों के लिए तो इनफैक्ट हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एक और आर्टिकल है, आर्टिकल 24, जो कहता है कि बच्चों को हजार्डस एम्प्लॉयमेंट में कोई भी कंपनीज एम्प्लॉय नहीं करेंगी। इस पर बहुत सारे सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स भी हैं जिनमें उन्होंने मना किया कि आप बच्चों को इस तरह के फैक्ट्रीज होते हैं जहाँ की फटा जैसे कि फटाकों की फैक्ट्रीज होती हैं, क्रैकर्स वाली, या फिर ऐसे कोई भी हजार्डस एम्प्लॉयमेंट में आप बच्चों को एम्प्लॉय नहीं करेंगे। इसी के आधार पर बच्चों के लिए अगर हम राइट टू एजुकेशन एक्ट एक तरह से देखें तो हालांकि वो आर्टिकल 21 ए पर आधारित है, लेकिन कहीं ना कहीं वो भी बच्चों के लिए अधिकार है जो कि 15 क्लॉज 3 से भी ग्रो होता है।
जी, तो बहुत सारे बच्चों के लिए भी अधिकार हैं जो समझना होगा। प्रिया जी, आपसे समझना चाहेंगे, एक मेन परीक्षा होती है, प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा जिसको कहा जाता है, इसके लिए किस तरह की तैयारी जो है वो स्टूडेंट को करनी होती है? हमने देखा है कि कई बार सालों लग जाते हैं, लोग मेहनत करते हैं लेकिन सफलता नहीं उनको मिल पाती, तो कहाँ से शुरुआत जो है वो होनी चाहिए उनकी?
प्रारंभिक परीक्षा के लिए जब मेरा सीजी में प्रारंभिक परीक्षा में नहीं हुआ था तो मुझे ये समझ आया कि सिर्फ बेयर एक्ट पढ़ना काफ़ी नहीं है, आपको एमसीक्यू सॉल्व करना भी बहुत ज़रूरी है, वरना आप कभी-कभी छोटी-छोटी चीज़ों में आप गलती कराते हैं। जैसे मैंने मेरे ओएमआर में ए ऑप्शन मार्क करने की जगह डी मार्क कर दिया, जब मैंने चेक किया तो मैंने कहा मुझसे तो बहुत बड़ी गलती हो गई, अब तो ये मैं सुधार भी नहीं सकती।
तो प्रैक्टिस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपकी प्रारंभिक परीक्षा में बेयर एक्ट के अलावा। तो जब एमपी का मैंने प्रिपरेशन किया था प्रीलिम्स का, तो ऑलरेडी मैं चोट खाई थी, मेरा सीजी का नहीं हुआ था तो, तो मैंने लगभग 20 मॉक्स दिए होंगे, पास्ट ईयर के सारे पेपर सॉल्व किए जितना मैं कर सकती थी, ताकि कहीं भी गलती की कोई गुंजाइश या ना हो, मुझसे कोई सिली मिस्टेक ना हो। प्रीलिम्स का प्रिपरेशन के लिए जीके, इंग्लिश और कंप्यूटर भी उतना ही मायने रखता है। और मुझे ऐसा लगता है मेरा जीके थोड़ा कमज़ोर था, तो मैंने मैं जीके को बहुत ही ज़्यादा रिलीजियसली पढ़ती थी, मतलब दिन में मैं कुछ पढ़ूँ या ना पढ़ूँ, जीके पढ़ना मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट था।
हम्म।
क्योंकि मेरी स्कूलिंग आईसीएसई बोर्ड से हुई थी, कार्मल पब्लिक स्कूल तुलसी तिल्दा से, तो मेरा इंग्लिश पे कमांड अच्छा था, तो उसके लिए मुझे ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई, इवन कंप्यूटर के लिए भी, लेकिन जीके में मुझे काफ़ी मेहनत करनी पड़ी थी।
हम्म, तो जीके डेवलप किया जाए, स्टूडेंट जो देख रहे हैं आपको, इस जीके पढ़ने के लिए उन्हें क्या कुछ करना चाहिए? न्यूज़पेपर पढ़ना चाहिए या पुराने जो पेपर हैं वो सॉल्व करने चाहिए? किस तरह से अपना जीके जो है वो बढ़ा सकते हैं?
जीके बढ़ाने के लिए आप ल्यूसेंट की बुक आती है जीके की, वो बिल्कुल पढ़िए। उसके बाद आपको अपनी करंट अफेयर्स से, जैसे कि मैम ने कहा, न्यूज़पेपर पढ़ते रहिए, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। लॉ स्टूडेंट्स के लिए बहुत सारी ऐसे वेबसाइट्स है जैसे कि live law, bar and bench, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको लेटेस्ट जजमेंट से अपडेटेड रखती है। और uh, क्योंकि एमपी में एमपी जीके भी पूछा जाता है, तो उसके लिए भी आप बिल्कुल प्रिपेयर कीजिए, क्योंकि वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। वो चाहते हैं कि आप जिस स्टेट में जा रहे हैं वहाँ के बारे में आपको थोड़ा नॉलेज रहे।
जी प्रिया जी, ये भी समझना चाहेंगी क्योंकि कई बार होता है लोग पढ़ते बहुत हैं लेकिन उनकी समस्या यही होती है स्टूडेंट की भी कि वो भूल जाते हैं पढ़ने के बाद। उन्होंने पढ़ा था और कई बार वो सोचते हैं एग्जाम में अगर भी आ भी जाता है कि हमने ये तो पढ़ा था लेकिन अब याद नहीं हो रहा है, तो वो मेमोरी बढ़ाने के लिए वो क्या ऐसी ट्रिक्स होनी चाहिए जिससे मेमोरी जो है वो शार्प हो जाए स्टूडेंट की?
जब मैंने शुरुआत में प्रिपरेशन किया था तो हम हम बहुत सारे बड़े बड़े कानून पढ़ते हैं, जैसे कि कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर जिसमें 484 सेक्शंस हैं, इंडियन पीनल कोड जिसमें 511 सेक्शंस हैं, तो जब या फिर कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर जिसमें तो मतलब वो एक्ट बहुत बड़ा है, उसमें सेक्शंस है, ऑर्डर्स है, ऑर्डर 21 में 106 रूल्स है, बहुत बड़ा हो जाता है वो अपने आप में। तो मैं भी काफ़ी घबरा गई थी, लेकिन धीरे धीरे जब आप करते जाते हैं, सर ने कहा था आप थोड़ा थोड़ा पार्ट्स में कीजिए। आज अगर आप 10 सेक्शन पढ़ रहे हैं तो कल आप जब 11वें से 20 तक पढ़े तो पहले आप 1 से 10 को रिवाइज करें वापस, 1 से 10, फिर 11 से 20, फिर जब आप अगले दिन 21 से 30 पढ़ रहे हैं तो वापस आप 1 से 20 को पहले रिवाइज कीजिए, फिर उसके बाद आप 30 तक जाएं। इससे ये होता है कि हमारे बेयर एक्ट में कमांड बहुत अच्छी हो जाती है और हमें रियलाइज भी नहीं होता, हमें इतनी मेहनत भी नहीं लगती, क्योंकि आप तो केवल समझने के लिए पढ़ रहे हैं और रोज जो आपने आज पढ़ा है उसको आप सिर्फ पन्ने पलट कर देख रहे हैं कि अच्छा ये सेक्शन में ये कहता है, ये सेक्शन में ये कहता है। पूरा बेयर एक्ट हमारा खत्म हो जाता है, हमें रियलाइज भी नहीं होता कि हमारा कमांड बहुत अच्छा डेवलप हो चुका है बेयर एक्ट में।
बिल्कुल प्रिया जी, आपने बहुत अच्छी बात बताई, हमारे दर्शकों को काम आएगी, हर एक फील्ड में काम आएगी कि वन से टेन तक आपने जो सेक्शन है पहले वो बनाइए, फिर आगे का पढ़ने के लिए उसका पहले दिन का जो रिवीजन है वो ज़रूर करें और थर्ड डे फिर आप फर्स्ट से लेकर सेकंड तक रिवीजन करें। ये ज़रूर जो ट्रिक्स है वो बच्चों के लिए काम आएगी। सोशल मीडिया पे हमने देखा है कि बच्चे किस तरह से इन्वॉल्व उसमें रहे हैं और अभी हमने वो कोविड काल भी देखा, बच्चे पढ़ नहीं पाए ठीक से, लेकिन ऑनलाइन पढ़ाई में खासतौर से उन्होंने पढ़ाई की। ऐसे में वो चुनौतियां आपके भी सामने रही होंगी, किस तरह से आपने मैनेज किया उन चुनौतियों को?
हुसैन सर और मिश्रा सर मेरे कोचिंग के टीचर्स हैं, वो ये हमेशा बस यही कहते थे कि बेटा अगर नहीं भी पढ़ पा रहे हो, आठ घंटे दस घंटे पढ़ाई नहीं हो रही है, तब भी दो घंटा पढ़ो, चार घंटा पढ़ो, मतलब अपना पढ़ाई से लिंक ना छोड़ो, कुछ भी पढ़ो, रिवाइज करो, जो आपको आता है वो करो। बैरक पढ़ने का मन नहीं कर रहा है तो एमसीक्यू सॉल्व करो। एमसीक्यू सॉल्व करना भी एक तरह से आपका बैरक का रिवीजन होता है। जब आप कुछ गलतियां करते हैं तो आपको लगता है कि हाँ मेरी यहाँ कमी रह गई है तो मैं ये सेक्शन को पढ़ लेती हूँ। किसी तरह अपनी पढ़ाई की कंटिन्यूटी बनाए रखो, क्योंकि एक बार पढ़ाई का फ्लो टूटता है तो फिर आपको कंटिन्यूटी वापस लाने में बहुत ज़्यादा मेहनत हो जाती है। तो मेरा भी यही था कि भले मैं एक घंटा पढ़ रही हूँ, मतलब जब कोविड शुरू में आया था तब तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई थी, क्योंकि कंटिन्यूटी पूरी छूट गई थी कुछ समय के लिए, तो क्योंकि समझ ही नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है उस समय। पर फिर भी एक एक दो दो घंटा सर जैसा कहते तो मैं बस ये कोशिश करती थी कि एक घंटा दो घंटा जितना हो रहा है उतना करती जाऊँ। हमें रियलाइज नहीं होता है, पर वो एक एक घंटा करके, जैसे मम्मी कहती है हमेशा मिनटों की कद्र करो, घंटे अपने आप संवर जाते हैं, तो बस वही वाला हिसाब है। थोड़ा थोड़ा करते करते वो कब सारी चीजें हो गई मुझे पता ही नहीं चला।
बिल्कुल, कोई मैसेज ऐसे बच्चों को जो अभी मोबाइल में इन्वॉल्व हो रहते हैं, क्योंकि खासतौर से अब वो उनको उनकी लत जो एक तरह से कह सकते हैं कि लग चुकी है मोबाइल से, तर वो कैसे सब्जेक्ट को पढ़ें, कैसे बुक्स की तरफ अट्रैक्ट हों?
मोबाइल का यूज़ मुझे वैसे आ, खास कुछ दिक्कत नहीं होती थी, मतलब मेरे कई दोस्त हैं जो अपने फ़ोन से सारे सोशल मीडिया ऐप्स हटा देते हैं। मैं मुझे ऐसा दिक्कत नहीं होता था कि मुझे बहुत ज़्यादा आदत है, पर हाँ मैं भी ये करती थी कि फ़ोन हर ऐप में टाइमर लगा होता है, तो वो टाइमर लगा के रखती थी कि अगर हर पाँच मिनट में अगर मैं इंस्टाग्राम चला रही हूँ या व्हाट्सएप चला रही हूँ तो पाँच मिनट बाद वो फाइव मिनट रिमेनिंग, तो उससे आपको एहसास होता है कि हाँ बहुत समय हमने इसमें इस्तेमाल कर लिया, अब हमें बुक्स की ओर जाना चाहिए। और उसके बाद कुछ ऐप्स हैं फोकस करके है, जिसमें अगर आप वो ऐप में टाइमर वगैरह डाल के डाल दीजिए तो उतने देर तक अपना फ़ोन आप यूज़ ही नहीं कर सकते, वो बिल्कुल फ़ोन लॉक्ड टाइप रहता है। कॉल्स अगर आएंगे तो वो आ जाएंगे, लेकिन बस सिर्फ ज़रूरी काम होगा, वो फ़ोन लॉक जैसा रहता है, तो आप बिल्कुल बिना फ़ोन की तरफ ध्यान दिए आप पढ़ सकते हैं।
बिल्कुल, यानी आप टाइमर जो है वो एक ट्रिक एक और अपना सकते हैं कि टाइमर लगा दें, सोशल मीडिया को पूरी तरह से वो अवॉइड मत कीजिए, लेकिन टाइमर लगाकर आप अपना जो है सफलता पा सकते हैं, बुक्स की तरफ अट्रैक्ट हो सकते हैं। इस सफलता का श्रेय आप किसको देना चाहेंगे, क्या लगता है आपको?
लिस्ट बहुत लंबी है टू बी वेरी ऑनेस्ट, मतलब मेरे पेरेंट्स, मेरे टीचर्स, मेरे फ्रेंड्स, मेरी फैमिली बहुत ज़्यादा है, लेकिन खासकर मैं मेरी दादी को देना चाहूँगी। मेरी दादी का सपना था कि मैं जज बनूँ। जिस दिन मेरा मेंस का रिजल्ट आया उसी दिन मेरी दादी she passed away, और ये उनका बहुत बड़ा सपना था कि मैं जज बनूं। उन्होंने मुझे ये कहा था कि तू मेरे जीवन की असली पूंजी है, तू जज बनेगी पर मैं तुझे जज बनते हुए देख नहीं पाऊंगी। तो ये सफलता का श्रेय मैं मेरी दादी को देना चाहूंगी।
तो बिल्कुल उनका जो आशीर्वाद है वो आपको मिला और आप आज बन रही हैं, वो मुकाम जो उनका सपना था वो आप पूरा भी कर रही हैं। आ, कैसे शुरू की अपनी तैयारी जो है वो कोचिंग की, शिक्षकों का कितना योगदान रहा, टीचर्स भी अब किस तरह से सपोर्ट कर रहे थे आपको?
मैं ये कहना चाहूँगी कि एजुकेशन हम हम कई बार हम इग्नोर कर देते हैं प्राइमरी एजुकेशन कितना इंपॉर्टेंट है, लेकिन आपका बेस फाउंडेशन वहीं डलता है। हमारे, हम अक्सर कहते हैं कि हाँ पेरेंट्स कहते थे दसवीं बारहवीं तक पढ़ लो फिर आगे लाइफ सेट है, लेकिन बात ये होती है कि दसवीं बारहवीं तक आपका बेस डेवलप होता है, आपको पढ़ने की आदत लगती है, आपको मेहनत करने की आदत लगती है। तो जब हम टीचर्स की बात करें तो मैं मेरी प्राइमरी एजुकेशन सिस्टर एंसा, जो कि मेरी प्रिंसिपल थी, हर एक टीचर का बहुत बड़ा योगदान रहा है जिन्होंने भी आज तक मुझे पढ़ाया है, क्योंकि उन्होंने हमेशा हमें प्रश्न करना सिखाया, हमें चीज़ों को बार बार प्रैक्टिस करना, जब तक आप परफेक्ट ना हो तब तक उस चीज़ को करते रहना सिखाया। और सबसे ज़्यादा श्रेय तो मैं मेरे कोचिंग के टीचर्स को देना चाहूँगी, हुसैन सर और मिश्रा सर, जिन्होंने निरंतर ये प्रयास किया कि मैं अपने आप को बहुत बेहतर बनाऊं। उन्होंने ये मेक श्योर किया कि मैं पढ़ती रहूं, मैं गिव अप ना करूं इस एग्जाम से। और मेरे कुछ दोस्त भी हैं, जब जैसे दादी, मेरी दादी जब when she passed away, तो उस समय मेरे लिए बहुत ही बहुत ही कठिन समय था और मेरे लिए इंटरव्यू के लिए पढ़ना भी बहुत मुश्किल हो रहा था और घर वाले भी यहाँ बिजी थे सारे, और उस समय मेरे मुझे पढ़ाई करवाने में मेरे दोस्तों ने बहुत मेहनत करी। वे मुझे बोलते थे कि तुम अपना पढ़ो, हम अपना पढ़ रहे हैं, तुम हम साथ में वीडियो कॉल पे पढ़ लेते हैं, तुम अपना पढ़ती जाओ, हम अपना पढ़ रहे हैं, उसे तुम्हारा भी प्रिपरेशन होगा, तुम्हें लगेगा कोई है तुम्हारे साथ और तुम्हारा ध्यान इधर उधर नहीं जाएगा, क्योंकि पढ़ना इंपॉर्टेंट है। वो मुझे बार बार याद दिलाते थे कि दादी का सपना पूरा करना इंपॉर्टेंट है। वैसे ही मेरे टीचर्स जो मुझे बार बार, हुसैन सर, मिश्रा सर, वो मुझे, उन्होंने मेरे इतने सारे मॉक्स लिए और वो मुझे रोज ये बताते थे, बेटा ये इंप्रूव करो, इसको ऐसा करो। मेंस में भी उन्होंने हमारे बहुत सारे मॉक्स लिए और निरंतर उन लोगों ने मुझे ये बताया कि तुम ये गलत करे, इसको सुधारो, इसको इसका सुधार करोगी तो और बेहतर होगा।
तो बिल्कुल मॉक्स की आपने चर्चा की है, मॉक्स पर भी चर्चा करेंगे वो एक्चुअली क्या होता है, लेकिन हमारे दर्शक जो हैं वो इस वक्त कुछ क्षेत्र, ग्रामीण क्षेत्रों से भी जुड़े होते हैं, जो कई बार नहीं समझ पा रहे होंगे कि एक्चुअली एमपी सिविल जज क्लास टू परीक्षा क्या है और अब आप क्या बनेंगी, वो हमारे दर्शकों को भी बताइए।
एमपी सिविल जज क्लास टू ऐसी परीक्षा जिसमें आप लोअर लेवल, लोअर जुडिशरी में आपका एंट्रेंस होता है। सिविल जज क्लास टू मतलब बहुत ही छोटी जगहों पे जहाँ भी जो भी न्यायालय होते हैं वहाँ आप सिविल जज क्लास टू के तौर पे, जहाँ पे आपके बहुत छोटे टेरिटोर मतलब पेक्यूनरी जुरिस्डिक्शन वाले कोर्ट्स होते हैं, जहाँ पे आपके पास बहुत छोटे लेवल वाले सिविल मामले आते हैं और आपको थोड़े टाइम बाद high court judicial magistrate second class के पावर्स देती है, जो कि क्रिमिनल कोर्ट्स के पावर होते हैं। तो जैसे कि हमारे सिविल और क्रिमिनल कोर्ट्स होते हैं, वैसे ही आ, तो सिविल जज क्लास टू के तौर पे हम अपॉइंट होते हैं, बाद में हमें हाई कोर्ट क्रिमिनल मैजिस्ट्रेट के पावर्स देती हैं।
बिल्कुल, तो ये कुछ था सिविल जज किस तरह से काम करता है, ये प्रोसेस थी जो प्रिया जी हमें बता रही थी। प्रिया जी, हमने जनरली देखा है कि बच्चे स्टार्टिंग में या तो फिर ग्रुप डिस्कशन करते हैं या फ्रेंड्स के साथ पढ़ना पसंद करते हैं, कई लोग अकेले ही पढ़ते हैं। तो दोस्त और साथियों ने कैसे आपका साथ दिया, किस तरह से, क्या वाकई दोस्तों का साथ ज़रूरी होता है, ग्रुप डिस्कशन करना, ग्रुप में पढ़ना कितना इम्पोर्टेंट?
मुझे ऐसा लगता है कि ये आपका पर्सनल प्रेफरेंस है कि आप ग्रुप में पढ़ना चाहते हो कि साथ में, लेकिन मैंने तो ग्रुप स्टडीज़ करी है, क्योंकि कोविड के समय अपनी कंटिन्यूटी बनाए रखने के लिए अक्सर मैं और मेरे दोस्त ऐसे कहते थे कि तूने आज क्या क्या पढ़ा वो तुझे, तू मुझे बताना कि आज तेरा दिन का टारगेट ये है। मैं उसे बताती थी कि मेरा दिन का टारगेट इतना है, और हम दोनों कॉम्पीट भी करते थे और कोशिश भी करते थे कि हमें आज का अपना टारगेट पूरा करना है, क्योंकि उस समय पढ़ना मतलब एग्जाम का डेट नहीं है सामने और वैसे में पढ़ाई करना बहुत मुश्किल होता था, बहुत ही ज़्यादा चुनौतीपूर्ण होता था। और हम एक दूसरे को अपने डाउट्स भेजा करते थे व्हाट्सएप पर, जिसकी वजह से मैंने कहा कि सोशल मीडिया नहीं छोड़ा जा सकता था, क्योंकि उस समय व्हाट्सएप वाज एक तरह से हमारे लिए पढ़ाई का जरिया बन चुका था। तो हम हमारे डाउट्स एक दूसरे को भेजते थे। हम अक्सर स्टॉप वॉच में पढ़ते थे कि आज देखते हैं कौन कितने घंटे ज़्यादा पढ़ाई करता है। बहुत ही नर्ड साउंड कर रहा होगा, ये नर्डी साउंड कर रहा होगा, लेकिन उससे आपको एक एनकरेजमेंट मिलता है कि अगर वो इतना पढ़ सकती है तो मैं क्यों नहीं, या वो इतना पढ़ सकता है तो मैं क्यों नहीं।
हम्म।
तो हाँ, it's important.
तो बिल्कुल ग्रुप डिस्कशन जो है वो ज़रूरी होता है, फ्रेंड्स के साथ पढ़ना ज़रूरी होता है। ये कहा भी जाता है प्रिया जी कि जो ज्ञान है वो बांटने से और ज़्यादा बढ़ता है, लेकिन कई बार देखा गया है कि कुछ लोग आजकल की जनरेशन का कह लें कि सपोर्ट नहीं करते हैं या सोचते हैं कि अगर मैं इससे डिस्कशन करूंगा तो हो सकता है कि ये आगे ना बढ़ जाए, ऐसा भी कुछ फीलिंग होती है, कुछ भावनाएं जब होती हैं डेवलप हो जाए इंसान में, वो किस तरह से उसे दूर करना चाहिए?
फॉर्चुनेटली मेरे जो सारे दोस्त हैं, अगर एग्जाम के पहले मतलब आ, वो लोग हमेशा कभी भी, मैं भी और मेरे सारे दोस्त भी, हम लोग हमेशा बहुत रेडी रहे हैं अपने नोट्स शेयर करने के लिए, क्योंकि हम ये समझते हैं कि अगर सामने वाला अपनी मेहनत कर रहा है और उसको हम किसी भी तरह कोई भी हेल्प कर सकते हैं तो उसमें हमारा कुछ नुकसान नहीं हो रहा है। खोने के लिए हमारे पास पास कुछ भी नहीं। अगर हमने किसी से हमारे नोट्स शेयर कर लिए या हमारे कोई भी चीज़ें हमने शेयर कर ली, मतलब मैं बहुत ज़्यादा सौभाग्यशाली मानती हूँ अपने आप को इस मामले में, क्योंकि मेरे दोस्त तो ऐसे हैं कि अगर उनके खुद के बनाए हुए नोट्स भी अगर मैं कभी मांगू कि इस टॉपिक पे मुझे चाहिए तो उन्होंने बिल्कुल भेजा है, जितना जल्दी वो फोटो खींचकर स्कैन कर कर भेज सकते थे वैसा भेजा है। और मैंने भी ये चीज़ ज़रूर की है कि भाई इस टॉपिक पे मैंने बहुत अच्छे नोट्स बनाए हैं तो इसमें ये केस और अच्छा लगा या ये लेटेस्ट केस है, तो वो बिल्कुल हमेशा रेडी रहे हैं शेयर करने के लिए।
बिल्कुल, तो रेडी रहे हैं फ्रेंड्स के साथ भी आप सहयोग करिए, अच्छी बात आपने की है। मॉक्स के बारे में आप डिस्कशन कर रही थी, चलते चलते हमारे दर्शकों को बताइए क्या है उसका महत्व, इंपॉर्टेंट क्या?
मॉक्स बेसिकली आपका एक तरह से ट्रायल होता है, जैसे कि आ, हमारे मेन एग्जाम होती है उसमें अगर हम तुरंत एग्जाम में बैठे तो हम बहुत सारी गलतियां करते हैं, जैसे कि मैंने सीजी में करी थी। लेकिन जब हम मॉक्स देते हैं तो जो हम होते हैं ना सिली मिस्टेक्स जैसे हम करते हैं, 14 के जगह अगर हम 41 लगा दे गलती से, जैसे हम अक्सर मैथ्स में हम करते थे कि रफ वर्क पीछे हम टोटल अगर हमारा 133 है और आगे आते आते वो 134 हो गया गलती से, वो गलतियां जो होती है वो सुधर जाती है। हम अलग, हम मॉक से हमारा एक तरह से रिविजन भी होता है। अगर हम, मैं प्रीलिम्स की मॉक की बात करूं तो जब हम प्रीलिम्स का मॉक्स देते हैं तो हमें समझ आता है कि जब हम सारे सब्जेक्ट्स का मॉक एक साथ दे रहे हैं तो हम कितना रिकॉल कर पा रहे हैं और हम कितना एक्यूरेसी से सॉल्व कर पा रहे हैं। मॉक से हमारी स्पीड में भी बहुत अंतर पड़ता है। जैसे कि इस बार जो प्रीलिम्स का पेपर था वो थोड़ा लेंदी था, बहुत लोगों को बहुत दिक्कत गई थी पेपर कंप्लीट करने के लिए, लेकिन क्योंकि मैंने मॉक्स दिए थे तो मेरी स्पीड काफ़ी अच्छी हो चुकी थी, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं गई पेपर कंप्लीट करने के लिए। इनफैक्ट मैंने पेपर की थ्री रीडिंग कर पाई थी, मतलब फर्स्ट अटेम्प्ट में मैंने जो मुझे बहुत श्योर आते थे आंसर्स उनको टिक किए, सेकेंड रीडिंग में मैंने जो थोड़े डाउटफुल थे उनको टिक किए, थर्ड रीडिंग में जो मुझे थोड़े ज़्यादा टफ लग रहे थे उन क्वेश्चंस को टिक किए। लेकिन बहुत लोगों के पास इतना समय नहीं था, तो मॉक प्रैक्टिस से आपका स्पीड, एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा इंप्रूव होता है।
तो स्पीड एक्यूरेसी जो है वो मॉक से बढ़ जाती है, एक तरह से कह सकते हैं कि रिवीजन जो है वो हो सकता है। प्रिया राठी एमपी सिविल जज क्लास टू में क्वालिफाइड हुई हैं, वो हमसे बात कर रही थी अपने बारे में और सिविल जज की परीक्षा के बारे में आपको बता रही थी। बहुत बहुत शुक्रिया प्रिया बातचीत करने के लिए और दर्शकों को इतनी अच्छी ट्रिक्स भी बताने के लिए कि उम्मीद है कि आपके जो सारे सवाल हैं उनके जवाब मिल गए होंगे। तो आपको एक बार फिर से I N H twenty four seven की तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं, आपका भविष्य और उज्जवल बने।
Thank you, thank you.
तो हमने देखा है कि असफलता आपको कभी डरा नहीं सकती है अगर आपका संकल्प काफी मजबूत हो। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ दीजिए मुझे इजाजत और देखते रहिए I N H twenty four seven.